लड़की का हुलिया अमीरों वाला था। उसने इतने सारे गहने पहने थे कि उनकी चमक से कोई भी अंधा हो सकता था। उसके कपड़े उसके पतले शरीर पर बिल्कुल फिट थे और उसके बाल आसानी से एक अब्डू हेयर स्टाइल में बंधे थे। कुछ मोती उस पर शोभा बढ़ा रहे थे। वह आई और कोविन को गले लगा लिया, जिस पर उसने तुरंत प्रतिक्रिया व्यक्त की। अब मुझे पता चला कि उसने शादी तोड़ने का विचार क्यों सुझाया। खैर, मुझे परवाह नहीं है, मैं बस वापस जाना चाहती हूँ। हाय, मैं फ्रांसिस्का बोल्ट हूँ, लड़की मेरी ओर देखकर मुस्कुराई। आपसे मिलकर अच्छा लगा, मैं नटैली विंचेल हूँ। मैंने अजीब तरीके से उत्तर दिया क्योंकि मैं बिस्तर पर लेटी हुई थी और वे खड़े थे, इसलिए यह थोड़ा अजीब था। चलो कोविन, मैं तुमसे अकेले में बात करना चाहती हूँ, उसने जानबूझकर मेरी तरफ देखते हुए कहा और फिर कविन को बाहर खींच लिया। ठीक है, जैसा मैंने कहा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। कुछ मिनटों के बाद कविन रानी के साथ अंदर आया। मैंने कविन से सुना कि तुम उससे शादी करने के लिए तैयार हो, उसने खुशी से कहा। खैर, अब मेरे पास कोई अन्य ऑप्शन नहीं है, है ना? मैंने कहा था। मैं सचमुच में खुश हूँ, हम तुम्हें अब इस दुनिया के लिए तैयार कर देंगे, उसने कहा और अपना हाथ हिलाया। मुझे लगा कि मेरे शरीर पर से संयम उठ रहा है और मैंने आराम किया। आप कुछ देर आराम करें, प्रक्रिया जल्द ही शुरू होगी, उसने कहा और कमरे से बाहर चली गई। कौन सी प्रक्रिया? मैंने अपनी भौहें सिकोड़ ली। वहाँ एक प्रक्रिया है, आप जानते हैं, उसने अपनी गर्दन खुजाते हुए कहा। बस मुझे बताओ, मैं चिल्लाई। जैसा कि आपने कल रात देखा, आप यहाँ से नहीं हैं, इसलिए हम आप पर कुछ जादू करेंगे जो आपके शरीर को नए वातावरण में समायोजित करने में मदद करेगा, उन्होंने समझाया। और इसमें क्या होता है? मैंने पूछ लिया। आप देखेंगे, उसने कहा और चला गया। अब वे मेरे साथ क्या करने वाले हैं? मैं थककर बिस्तर पर गिर जाती हूँ। मिस विंचेल, हम आपको तैयार करने के लिए यहाँ हैं, कुछ नौकरानियों की आवाज आई। मेरा सब कुछ खत्म हो गया है, मैंने फुसफुसाया और फिर उनके पीछे बाथरूम तक चली गई। वहाँ एक वॉक इन क्लोजेट थी जो बाथरूम से जुड़ी हुई थी। शायद हम एक कैसल में रहते हैं, लेकिन यहाँ सब कुछ आधुनिक था, जो मैंने अपनी पृथ्वी पर देखा है उससे कहीं अधिक। मैंने स्नान किया और फिर एक शानदार ड्रेस पहनकर तैयार हो गई जो नौकरानियों ने मुझे दी थी। उन्होंने मुझे अपने कपड़े भी चुनने नहीं दिए।
एक नौकरानी ने मुझे बताया, डाइनिंग रूम में हर कोई आपका इंतजार कर रहा है। खैर, मुझे नहीं पता कि यह कहाँ है, मैंने डरते हुए कहा। वह मुस्कुराई और मुझे अपने पीछे आने के लिए कहा। हालांकि यह बहुत आसान था लेकिन फिर भी यह जगह बहुत बड़ी है। वह दो दरवाजों के सामने रुकी और मुझे वहीं छोड़ दिया। मैंने धीरे से दरवाज़ा खोला और देखा, राजा, रानी और कोविन वहां बैठे। जब मैं कमरे में दाखिल हुई तो मैंने बस उन्हें ग्रीट किया और कोविन के बगल में बैठ गई। रानी की मधुर आवाज आई, हम परिवार में आपका स्वागत करते हुए बहुत खुश हैं। मैंने बस सिर हिलाया और उसकी ओर मुस्कुराई और फिर हम लंच करने लगे। नटैली और मुझे कुछ ऑफिशियल वर्क के लिए ऑफिस जाना है, मैं उसे सनसेट से पहले वापस लाऊंगा, कविन ने घोषणा की। रियली? मैंने उसकी ओर देखते हुए पूछा, लेकिन उसने मेरे सवाल को नज़रअंदाज कर दिया और कमरे से बाहर चला गया, जबकि मैं उसके पीछे पीछे चली गई। मैं कोई बच्ची नहीं हूँ कि वह मुझे सनसेट से पहले वापस ले आए, मैंने मन ही मन बुदबुदाया। हमारे मेन एंट्रेंस पर आने के बाद एक बटलर आया और हमारे सामने झुक गया। कार तैयार है सर, उसने कहा और फिर धीरे से बाहर चला गया। हम उसके पीछे पीछे कार तक गए और फिर अंत में कार में बैठ कर चले गए। मुझे बताओ कि मैं तुम्हारे साथ क्यों जा रही हूँ, मैंने पूछ लिया। उन्होंने कहा, बस कुछ ऑफिशियल पेपर्स पर साइन करने के लिए। कौन से पेपर्स? मैंने फिर पूछा। जब हम इस पर साइन करेंगे तो आप उन्हें पढ़ सकते हैं, चिंता न करें, उन्होंने फिर शांति से उत्तर दिया। और हाँ, मुझे पता है कि तुम बच्ची नहीं हो, लेकिन तुम एक इंसान हो और जल्द ही रानी बनने वाली हो। अपनी धरती से एक इंसान को लाना बहुत दुर्लभ है। हम तुम्हारी धरती की शांति को भंग नहीं करना चाहते हैं, लेकिन कभी-कभी जब यह आवश्यक है कि हमें ऐसा करना होगा, उन्होंने समझाया। क्या आपको नहीं लगता कि यह स्वार्थी है, सिर्फ इसलिए कि आप यह युद्ध जीतना चाहते हैं? मुझे कैसे पता चलेगा कि आप सही लोग हैं? मेरा मतलब है कि शायद आप बुरे लोग हैं। मैंने कहा जो भी मेरे मन में आया, वे कर सकते हैं, मुझे मत मारो क्योंकि उन्हें मेरी जरूरत है। उस मामले में मैं कुछ नहीं कर सकता, उसने सरलता से उत्तर दिया।